हेलो दोस्तों, आज मैं यहाँ पे आपके साथ एक ऐसी कमाल की रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिसका इस्तेमाल करते ही आपके जो बाल है तेज़ी से घने और मोटे होने लगेंगे। जी हाँ, मैंने खुद इस रेमेडी का इस्तेमाल करके अपने बालों की डेंसिटी को इंक्रीज़ किया है। इसका इस्तेमाल करने के बाद जो मेरे बालों की डेंसिटी है वो डे बाय डे इंक्रीज़ हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप भी अपनी चोटी को मोटा करना चाहते हैं और बालों की हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं तो एक बार इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक बहुत ही पावरफुल इंग्रीडियंट का इस्तेमाल किया है जिसका इस्तेमाल करते ही जो आपके बालों की डेंसिटी है वो डे बाय डे इंक्रीज़ होने लगती है। आपने इसको बिल्कुल वैसे ही बनाना है जैसे आगे वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर सेम आप वैसे ही इसको बना लेते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं इसका इस्तेमाल करने के बाद। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें। तो आइए अब इस अमेजिंग से हेयर ऑयल को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले जो चीज़ यहाँ पर आप लेंगे वो है मेथी दाना यानी फेनुग्रीक सीड, और जो दूसरी चीज़ है वो है आपका नाइजला सीड्स यानी कलौंजी के बीज। ये दोनों बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट होते हैं जिसका इस्तेमाल करने के बाद जो आपके बाल है तेज़ी से घने होने लगते हैं और साथ ही साथ लंबे भी। ये आपके सफ़ेद बालों को वापस से काला करने में भी बहुत हेल्प करेगा। तो यहाँ पे आपने दोनों बीजों को एक एक टेबल स्पून ले लेना है या आप दो टेबल स्पून भी ले सकते हैं। उसके बाद आपने इसको अच्छा सा क्रश कर लेना है। आप चाहे तो उनका यहाँ पर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इनको हल्का सा दरदरा कूट लिया है। इस तरह से आपने भी इनको कूट लेना है। अब यहाँ पर आपने ऑयल लेना है। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। सरसों का तेल आपके बालों के लिए बहुत अच्छा काम करता है। आपके सफ़ेद बालों को भी वापस से काला करने में हेल्प करता है। आपकी बालों की जो डेंसिटी है उसको इंक्रीज़ करने में भी हेल्प करता है। उसके साथ मैंने यहाँ पर कैस्टर ऑयल लिया है। कैस्टर ऑयल काफ़ी थिक ऑयल होता है, ये आपके बालों को कंडीशन करने का काम करता है, हेयर ब्रेकेज को स्टॉप करता है। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून कैस्टर ऑयल के लिए हैं। अब आपने इन सारी चीज़ों को ऑयल के साथ एक बोतल में भर लेना है। उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पर करी लीव्स भी ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा करी लीव्स भी ऐड किए हैं। देखिए हमारा जो ऑयल है अभी बन के रेडी नहीं है। इसमें हम एक और पावरफुल चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। पहले हम इस ऑयल को बना लेते हैं। इस ऑयल को प्रिपेयर करने के लिए आपने इसे सात से लेकर बारह दिन तक धूप में रखना है। आजकल वैसे गर्मियाँ चल रही है तो आप इसे सिर्फ सात दिन भी रखेंगे तो चलेगा। यानी जब सुबह धूप आती है आप इसे धूप में रखें, शाम को आप इसे वापस लेकर आएँ। इसी तरह से आपने लगातार सात से दस दिन तक फॉलो करना है। अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो आप इसे डबल बॉयलर से भी प्रिपेयर कर सकते हैं। एक पैन पे आपने गर्म पानी लेना है, उसमें इस बोतल को रखें और दस मिनट तक आपने रखना है। और ये ध्यान रखें कि आपकी जो बोतल है वो चटके ना। इसी तरह से सात से लेके बारह दिन बाद जो आपका ऑयल है वो बन के रेडी है। लेकिन हम इसमें एक और पावरफुल चीज़ का इस्तेमाल करेंगे जो आपकी बालों की डेंसिटी को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करेगा। वो चीज़ है यहाँ पे शैलेट्स यानी छोटे वाले प्याज। ये बहुत ही अमेजिंग वर्क करते हैं आपके बालों के लिए। आपकी बालों की जो डेंसिटी है उसको इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करते हैं। तो मैंने यहाँ पर चार शैलेट्स लिए हैं, उन्हें अच्छे से पील करके और धोकर उनका जूस एक्सट्रैक्ट कर लिया है। अनियन में बहुत ज़्यादा अमाउंट में सल्फर होता है जो आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज करता है और साथ ही साथ न्यू हेयर ग्रोथ देने में भी बहुत हेल्प करता है। अगर आपके पास छोटे वाले शैलेट्स नहीं है तो यहाँ पर आप मीडियम साइज़ के भी अनियन ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अब मैंने इनका जूस निकाल लिया है। जूस निकालने के बाद आपने इसी जूस को हमने जो ऑयल प्रिपेयर किया था उसमें मिलाना है। देखिए, पूरे ऑयल में आपने नहीं मिलाना है इस जूस को, आपने सिर्फ उतना ऑयल लेना है जितना आपका एक टाइम पे एप्लीकेशन में लगता है। उस ऑयल में आपने दो से तीन टेबल स्पून तक इस जूस को ऐड करना है और अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अपने बालों में लगाना है। इसको आपने अपनी स्कैल्प में अच्छे से बालों की जड़ों में लगाना है। उसके बाद आप हेयर वॉश कर लें। एक से दो घंटा अपनी इस ऑयल को अपने बालों में रखना है और लगातार तीन से चार दिन तक आप चाहें तो इसको हफ्ते में फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको चार दिन या तीन दिन ज़्यादा लग रहे हैं तो आप दो दिन भी इसको फॉलो कर सकते हैं हफ्ते में। और लगातार कम से कम तीन से चार महीने तक अगर आप फॉलो करेंगे इस रेमेडी को तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। क्योंकि मैंने जैसा आपको स्टार्टिंग में बोला है कि मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं इसका इस्तेमाल करने के बाद, तो आपको भी डेफिनेटली मिलेंगे। तो इस ऑयल को अपने लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट देगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है अभी तक तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग सी चीज़ों के साथ। तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.